नमस्कार सातियों परिक्षा पे चर्चा कारिक्रम का आयोजन प्रत्यक राज किये एव नीजी विद्याले में किया गया था और 6-12 में अध्यन करने वाले विद्यारतियों ने इस कारिक्रम में भाग लिया था कारिकरम से संबंधित विध्यारतियों का एक मिनिट का वीडियो आपको परिशापर पोर्टल पर अप्लोड करना अनिवारी है तो मेरा आमनिवास महरा आपको इस वीडियो में अप्लोड किये जाने वाले वीडियो का डेमो बताऊंगा साथ में वीडियो अप्लोड करने की संपुन परक्रिया की जानकारी दूंगा तो संपुन परक्रिया बताने से पहले सात्यों मेरा आप से छोटा सानी वेदन रहेगा कि यदि आप चेनल पर नहे हैं तो चेनल को सब्सक्राइब करके गंटी वाले बेल आइकन को दबाकर आल पर भी प्रेस कीजेगा और यदि आप इस वीडियो को मेरे अन्य प्लेटफोर्म पर देख रहे हैं तो चेनल को फोलो करना ना बूलेगा तो आईए सात्यों देखते हैं परिक्षा परो पोर्टल पर अपलोड किये जाने वाले वीडियो का डेमो प्रणा प्रधान मंत्री महुदे मेरा नाम समर महरा है और मैं कक्षा चार में राजकिय प्रात्मिक विद्जाले तेले खेडी में अध्यन करता हूँ मुझे परिक्षा से बहुत डर लगता था और जब भी कोई टेस्ट या परिक्षा आती थी तो मैं काफी घबरा जाता था पर जब मेरे गुरू जी ने आपका कारेक्रम मुझे दिखाया और आपके अनुसा मार्गदर्शन दिया तो मेरा परिक्षा से लगबग डर खतम हो चुका था धन्यवाद परदान मंतरी महोदे विध्यार्तियों को समय देने के लिए परिक्षा परो पोर्टल पर अपलोड किये जाने वाले वीडियो का डेमो आप देख चुके हैं इसी तरह आपको अपने विध्यार्तियों का एक मिनिट का वीडियो शूट कर लेना है उसके बाद इस वीडियो को पूरा देखना है प्रक्रिया समझ लेनी है फिर वीडियो के डिस्क्रिप्चन बोक्स में आपको जाना है वहां मैंने आपकी सायता है तो एक लिंक उपलब्द करवाया है जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आ जाएगा अब आपको क्या करना है पेज को स्क्रोल अप कर लेना है जैसे आप पेज को स्क्रोल अप करेंगे आपके सामने इस तरह से information open होकर आएगी आपके सामने यहाँ जो page display किया जा रहा है यदि आप इसकी भाषा बदलना चाहते हैं तो आपको यहाँ दिया हुआ है आप यहाँ क्लिक करके इसकी भाषा को परिवर्तित कर सकते हैं जब आप यहाँ क्लिक कर लेंगे तो आपको यहाँ बशा परिवर्तित दिखाए देगी अब आपको क्या करना है यहाँ पर विद्यारती का नेम लिखने लेना है उसके बाद यहाँ उसके पिताजी का नेम आपको यहाँ एंटर कर लेना है देन आपको यहाँ पर विद्यार्ती के माता का नेम एंटर करना है फिर विद्यार्ती के आदार नमबर आपको यहाँ एंटर कर लेने फिर आपको जो यहाँ चेक बोक्स दिया हुआ है इस चेक बोक्स पर क्लिक कर लेना है देन यहां आपको विद्ध्यार्ती के mobile number एंटर करना है फिर यहां आपको विद्ध्यार्ती की यदि email id है तो आप एंटर कर सकते हैं अन्यता अपने विद्ध्यार्ती की email id आप यहां पर एंटर कर सकते हैं यहां आपको विद्ध्यार्ती की आयू एंटर करना है उसके बाद विध्यार्थी की कक्षा आपको यहाँ पर एंटर कर लेनी है देन आपको यहाँ इस्कुल का नेम एंटर कर देना है उसके बाद आपके विध्याले का पूरा पता आपको यहाँ पर एंटर कर लेना है फिर आना है आपको नीचे की ओर तो यहाँ आपको state select करने के लिए कहा जाएगा या राज़ select करने के लिए कहा जाएगा तो जिस भी राज़ से आप belong करते हैं उस राज़ को आप यहाँ से select कर लिजेगा उसके बाद आपको जीला select करने के लिए यहाँ कहा जा रहा है तो आप यहाँ जीले पर click किजेगा जिस भी जीले से आप बिलोंग करते हैं वो जीला आप यहां सेलेक्ट कर लिजेगा अब आपने जो एक मिनिट का वीडियो विध्यारतियों का शूट किया है उसको आपको यहां अपलोड करना होगा तो आपको यहां ध्यान रखना है कि वीडियो एक मिनट का होना चाहिए उसकी साइज 200 MB से अधिक नई होनी चाहिए इस बात का आपको विशेज घ्यान रखना है फिर आपको यहाँ option दिया हुआ है choose file का तो आपको यहाँ पर click करना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे automatically आपका system आपको file folder में ले जाएगा जहां भी आपने विध्यारती के वीडियो को रख रखा है वहाँ से विध्यारती के वीडियो को select आपको कर लेना है वीडियो का name आपको यहाँ दिखाए देने लेगेगा यदि आपने वीडियो का name रखा होगा तो उसके बाद आपको यहाँ नीचे की ओराना है अब आपको यहाँ कहा जा रहा है क्या आपके पास वीडियो file नहीं है अपना वीडियो link परदान करें यदि आपके पास वीडियो file नहीं है तो ऐसी condition में आपको क्या करना है विद्यार्ती ने अपने वीडियो को यदि किसी YouTube चैनल पर डाला है तो उस चैनल से वीडियो का लिंक आपको कोपी करना है उस लिंक को आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है यदि विद्यार्ती ने YouTube पर वीडियो को नहीं डाला है इस्टाग्राम पर अपना वीडियो शेर किया है तो आप वहाँ से इस्टाग्राम से विध्यारती के वीडियो का link कोपी करेंगे और यहां पर पेस्ट कर देंगे और यदि आपको YouTube पर, Facebook पर, Instagram पर वीडियो का link नहीं मिलता है यदि विद्यारती ने ट्यूटर पर अपने वीडियो को पोस्ट किया है जिसे वर्तमान में हम X भी केते हैं तो आपको क्या करना है ट्यूटर पर जहां भी विद्यारती ने अपने वीडियो को पोस्ट कर रहा है उस वीडियो के post का link आपको copy कर लेना है और यहां paste कर देना है पर यह आपको कब करना है जब आपके पास video file अउलेबल ना हो यदि आपके पास video की file अउलेबल है तो आपको यहां link provide करवाने की आउशकता नहीं है अब आपको यहां देखना है यहां आपको कुछ capture calculation दिखाए देंगे इन capture calculation को आपको यहां same to same enter कर लेना है देन आपको यहां option मिल जाएगा upload करेगा तो आपको यहां पर click कर लेना है जैसे आप यहां पर click करेंगे सारी information फुल्फिल करने के बाद तो आपको पुछा जाएगा are you sure you want to submit तो आपको यहां okay देखने को मिलेगा उस पर उप्योगी रहेगी और यदि प्रक्रिया आपको उप्योगी लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजेगा और इस वीडियो को हमारे प्रत्यक साती तक पहुचाने का कस्च कीजेगा ताकि उनका कारे भी आपकी तरह आसान हो जाए और यदि आपको किसी प्रकार की तक की समझ्चा आती है तो मुझे कमेंट बुक्स में कमेंट लिखिएगा मैं आपके कमेंट का जवाब देने का प्रयास करूँगा मिलते हैं साथ यो इसी तरह के important topic के साथ तब तक के लिए जेहिन जेवारत